So hey guys welcome back to my channel. So guys आज का video बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप देख सकते हैं अभी मैं अपने स्टडी टेबल पे हूँ। तो आज एक Book के बारे में मैं आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में बताऊंगा। उस Book को पढ़ने के बाद या उस Book को सॉल्व करने के बाद आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा आपके Neet एग्जाम में। जो लोग भी ड्रॉपर है या जो लोग फर्स्ट टाइम Neet का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए ये video होने वाला है। तो अगर आप एक Neet एस्पिरेंट हैं तो इस video पे एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि आज के इस video में ये जो आपको Book दिख रहा है इसके बारे में अच्छे से पूरे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो गाइस इसमें बहुत अच्छी अच्छी चीजें दी रहती है। और देखिए गाइस Neet एक ऐसा कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जिसमें आपको हार्ड वर्क तो करना ही है, ये आप सभी को पता है, लेकिन हार्ड वर्क के साथ साथ आपको स्मार्ट वर्क भी करना पड़ेगा। तो आज की इस video में इस Book के बारे में मैं पूरे अच्छे से डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं, तो video पे तक बने रहिएगा। तो चलिए हम कैमरा को सेट करते हैं और अच्छे से Book के बारे में डिस्कस करते हैं।
सो गाइस देखिए ये है हमारा Book जिसके बारे में आज हम पूरा डिटेल में बात करने वाले हैं और ये Book आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक Neet एस्पिरेंट हैं, Neet 2022 का तैयारी कर रहे हैं, तो इस Book को आपको पढ़ने के बाद या इसे सॉल्व करने के बाद या इसे देखने के बाद आपका बहुत ज़्यादा डाउट क्लियर होने वाला है और कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस भी आएगा। तो अगर आप एक Neet एस्पिरेंट हैं तो इस video पे एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए अब हम बिना समय बर्बाद किए हुए Book के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, Neet यूजी एंड AIPMT। ये एल एन कैरियर इंस्टीट्यूट यहाँ पे कोटा राजस्थान एल एन के तरफ से प्रोवाइड किया जाता है हर बच्चे को। ये Book अभी लीडर में दिया गया है, हर बच्चे को मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं 11 ईयर्स टेस्ट पेपर। तो सबसे पहले इसका मैं आपको मतलब समझाता हूँ। पिछले 11 साल में Neet में जो जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं तीनों सब्जेक्ट के, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, इसमें आपको पिछले 11 साल के क्वेश्चन सब कुछ आपको मिल जाएंगे। जैसा कि अगर हम Book के फर्स्ट पेज में आते हैं तो सबसे पहले तो यहाँ हमारे कुछ टॉपर्स भाई का आपको फोटो देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिलता है कंटेंट्स। इसके नीचे यहाँ पे देखिए ईयर 2021, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, पिछले 11 साल में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं सब कुछ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ये देखिए Neet 2021 में जो जो भी क्वेश्चन पूछा गया था ये फिजिक्स का है। साथ ही आप यहाँ पे पेज पलटते जाएंगे, ये देखिए सेक्शन बी स्टार्ट हो गया। उसी के साथ साथ यहाँ पलटते जाएंगे तो ये देखिए सेक्शन ए का केमिस्ट्री स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो कि आपको पिछले 11 साल का सब कुछ यहाँ पे क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा जो Neet में पूछा गया। ये देखिए बायोलॉजी, बॉटनी। तो सबसे पहले हम इसके बारे में आपको बात बताते हैं, उसके बाद जो मेन चीज़ है इस Book का उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कम समय में आप स्मार्टली वर्क करके कैसे अपना पढ़ाई को और ज़्यादा बूस्ट कर सकते हो, अपना कॉन्फिडेंस को बूस्ट कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि अभी भी Neet में है 3-4 महीने समय, 2-3 महीने तो है ही।
तो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले आप कितना भी मॉड्यूल का क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, कितना भी एनसीईआरटी पढ़ लीजिए, जब तक क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होने वाला है। जो लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं उनको अच्छे से पता है कि क्वेश्चन सॉल्व करने से कितना ज़्यादा प्रॉफिट होता है, क्या बेनिफिट होता है। जो लोग सिर्फ थ्योरी पे ध्यान देते हैं, भाई एक चीज़ जान लो, जब तक क्वेश्चन प्रैक्टिस आप नहीं करोगे, चाहे जितना भी एनसीईआरटी मन पढ़ लो, मॉड्यूल रट्टा मार लो, लेकिन जब तक आप क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको नहीं पता चलेगा कि क्या कमी है, कहाँ दिक्कत है। क्योंकि देखिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के बाद ही मतलब कहीं ना कहीं एक वो जो होता है वो आपका क्लियर हो जाएगा कि हाँ मेरे से क्वेश्चन बन रहा है। आप कितना भी पढ़ लो लेकिन आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, कितना भी थ्योरी रट्टा मार लो या जो भी मतलब अच्छा अच्छा जो क्वेश्चन होते हैं या जो कॉन्सेप्ट होते हैं, आप कितना भी रट लो, जब तक उसके उस कॉन्सेप्ट के आधार पे आप क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपको खुद से कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए तो जो एल एन प्रोवाइडेड जो मॉड्यूल्स होते हैं वो बेस्ट है। उसमें इतना क्वेश्चन दिया रहता है कि अगर आप वो एक एक क्वेश्चन अगर बना लेते हो खुद से ईमानदारी से, तो आपका एकदम मतलब कंफर्म है कि आपका कॉन्सेप्ट सब क्लियर है, ठीक है। उसके साथ ही साथ आपको रेस भी दिया जाता है। अगर रेस का क्वेश्चन अगर आपसे बनने लगा तो मतलब समझ जाओ कि पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है, कॉन्सेप्ट आपका पूरा क्लियर है, ठीक है। तो उसके बाद देखिए, अब हम बात करते हैं कि इसका क्या फ़ायदा है, आज मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ इस बुक के ऊपर में। तो देखिए, मॉड्यूल में जो भी क्वेश्चन दिए रहते हैं वो आपका बेसिक से एडवांस लेवल तक का होता है, लेकिन अगर आप पिछले ग्यारह साल का नीट का पेपर देखेंगे, अगर ये क्वेश्चंस आप बनाएंगे, ये जो इतना मोटा बुक दिख रहा है आपको, अगर इतना आप क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा, एकदम परफेक्ट आइडिया कि नीट में किस टाइप का क्वेश्चन आता है, किस लेवल का क्वेश्चन आता है। और अगर आप ये क्वेश्चन सॉल्व करते हो, क्योंकि देखिए यही सब क्वेश्चन है जो पिछले ग्यारह साल में नीट में पूछा गया है, आगे भी इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसी लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप नीट के क्वेश्चन ही सॉल्व करते हो पिछले ग्यारह साल के, इसमें जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो आप समझ सकते हो कि आपको कितना ज़्यादा आइडिया लग जाएगा कि हाँ किस टाइप का क्वेश्चन आता है और कितना आपसे सॉल्व होता है। उस हिसाब से आपको खुद से अंदर पता चल जाएगा कि आप कितना पानी में हो, कितना अच्छा से पढ़ाई कर रहे हो, कितना आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, ठीक है। तो ये तो हो गया गाइस कि ये जो स्टार्टिंग में दिया गया है नीट का जो भी क्वेश्चन है इसमें, उसके ऊपर। अब हम मेन बात करते हैं जो भाई लोग हमारे जो हैं, जो कि दो तीन महीना पहले से पढ़ना स्टार्ट करते हैं नीट के लिए। तो भाई सबसे पहले देखो, नीट एक ऐसा कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है जो कि दो तीन महीना में मुझे नहीं लगता आप कितना भी पढ़ लोगे तो निकल जाएगा पढ़ना। क्योंकि देखिए वो बच्चे लोग मतलब बेवकूफ़ थोड़ी ना है जो साल भर से दो दो तीन तीन ड्रॉप लेके तीन तीन साल मेहनत करते हैं। भाई अगर इतना आसान रहता है कि तीन महीना चार महीना पढ़ के निकाल लो तो सब कोई निकाल लेते, ठीक है। तो इसी के लिए आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना है, लेकिन फिर भी मैं बता दे रहा हूँ जो भाई लोग भी मतलब ऐसे होते हैं जो कि तीन चार महीने पहले से पढ़ने स्टार्ट करते हैं, तो ज़्यादा खासकर ये चीज़ तो उन्हीं के लिए है, लेकिन बाकी सब भी सुन ले।
कि देखिए आपको कहीं ना कहीं ये पता होना चाहिए कि कौन सा टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए यहाँ पे आपका क्या बताया गया है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि ये है मॉडर्न फिजिक्स, ठीक है, ये एक चैप्टर है। तो देख सकते हैं कि हर ईयर इससे कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और गाइज यहाँ पे देख सकते हो टोटल यहाँ पे दिया गया है 86 क्वेश्चन ग्यारह साल में पूछा गया, ठीक है। नीट देखिए 2021 में गाइज इसमें से पाँच क्वेश्चन पूछा गया है मॉडर्न फिजिक्स से। तो देखिए ये क्या है, तो देखिए गाइज ये है आपका चैप्टर वेटेज। यहाँ पे आपको पता चल रहा है, देखिए सबसे ऊपर जिसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि देखिए मॉडर्न फिजिक्स से पाँच क्वेश्चन, थर्मल फिजिक्स और ये जो जो चैप्टर दिया हुआ है current electricity and effect of current से यहाँ पे चार क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको आइडिया देने के लिए यहाँ पे हर चैप्टर का वेटेज लिखा हुआ है। तो जिस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है उस चैप्टर पे आपको ज़्यादा मेहनत करना है, ज़्यादा फोकस करना है, उस पर ज़्यादा कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है, ज़्यादा प्रैक्टिस उन चैप्टर का करना है। अब जैसे कि यहाँ पे देखिए यहाँ पे जीरो क्वेश्चन पूछा गया, यहाँ पे इस चैप्टर से जीरो क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा गया, ये कौन सा है, वेव मोशन एंड ये ड्रॉपर्स इफेक्ट। तो इसको अगर आप दस बार रिवीजन करते हो, बीस बार रिवीजन करते हो और इसको एक बार रिवीजन करते हो तो क्या फ़ायदा। तो इसी के लिए देखिए यहाँ पे आपको स्मार्टली वर्क करना पड़ेगा। तो I hope कि जो मैं आपको समझाना चाहता था वो आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया फिजिक्स का बात। सेम चीज़ अगर आप केमिस्ट्री में देखते हो तो यहाँ पे आपको केमिस्ट्री में भी सेम चीज़ देखने के लिए मिलता है, ठीक है। सारे यहाँ पे टॉपिक दिया गया है पूरा इलेवन ट्वेल्थ को मिला के, यहाँ पे टोटल दिया गया है जो भी ग्यारह साल में पूछा गया है। और यहाँ पे चैप्टर का वेटेज देख लीजिए, जैसे कि दो हज़ार इक्कीस का हम बात करते हैं जो कि पिछले साल जो नीट यूजी हुआ था। ये देखिए यहाँ पे छः क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पे देखिए जैसे कि ये केमिकल बॉन्डिंग है, चार चैप्टर। तो जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ पे देखिए पूरे पहले आप देख लीजिए पूरे ग्यारह साल का डेटा, जिससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है उसी का आपका ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस सबका करना है। लेकिन अब जैसे कोई कोई कम कम है, जैसे कि देखिए इसमें एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, जीरो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, तो ये सबको इन सब पे भी फोकस करना है, लेकिन कम करना है, इस पर ज़्यादा करना है, क्योंकि जिससे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है उसी पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि उसी में ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन आएंगे, उसमें आपको ज़्यादा प्रैक्टिस का जरूरी पड़ेगा। तो केमिस्ट्री का भी यही सीन है, ठीक है, सेम चीज़। अब हम बात करते हैं बायो का। तो देखिए यहाँ पे हम बायो का खोल लिए, तो यहाँ पे देखिए बायो आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा, ठीक है। I hope कि आपको वीडियो अच्छे से यहाँ पे फ्रेम में आ रहा होगा, नहीं आ रहा होगा तो आप लोग थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे भी सब कुछ है, जैसे कि ये देखिए प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस है, तो ये तो देखिए ये पूरा मतलब मॉड्यूल नंबर टू है, ठीक है, लीडर बैच का मैं बता रहा हूँ। देखिए इसे कितना अट्ठाईस क्वेश्चन, मतलब कि अगर आप मॉड्यूल नंबर दो पढ़ लेते हैं पूरा तो अट्ठाईस क्वेश्चन तो इसी से आता है। तो आप समझ लो यहाँ पे देखिए सब कुछ तो मैंने आपको पीछे बता ही दिया है, चैप्टर वेटेज के हिसाब से आप मेहनत कीजिए। अब जैसे ये देखिए यहाँ पे जीरो जीरो क्वेश्चन आ रहा है, कौन सा रिसेप्टर है और नर्वस सिस्टम है, तो इसको दस बार रिवीजन करने से क्या फ़ायदा है, इसको एक दो बार पढ़ लीजिए। लेकिन जिससे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे आपको दिख रहा है प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस वाला जो मॉड्यूल नंबर दो है, उसके नीचे का जो है chapter ecology, plant physiology, plant diversity, cell, cell division, इन सब चैप्टर पे ज़्यादा फोकस कीजिए, ज़्यादा रिविजन कीजिए। मतलब मेरा कहने का ये मतलब है कि बाकी जो ये जो नीचे जो चैप्टर जैसे जैसे दिया है तो आप अपना क्वेश्चन वेटेज के हिसाब से फोकस करके और अच्छे से पढ़ाई करें।
तो बहुत सारे भाई लोगों को तो इसके बारे में अच्छे से पता होगा क्योंकि एल एन के तरफ से ही ये Book मिलता है, लेकिन बहुत लोग इस पे ध्यान नहीं देते, नज़रअंदाज कर देते हैं। और हमारे ऐसे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं जो कि एल एन में नहीं पढ़ते हैं, सेल्फ स्टडी करते हैं या कहीं भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे पढ़ते हैं। तो ये वीडियो सबके लिए है। बाकी मैं देखिए यहाँ पे ये जो भी पेज है मैं वीडियो के एंड में सबका स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, ताकि जो भाई लोग जो एल एन में नहीं पढ़ते हैं वो भी इसका अच्छा से वेटेज अपना देख के और इसके हिसाब से अपना स्टडी कर पाए।
सो गाइज I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट से जरूर कीजिएगा। I hope कि ये जो Book है इसे मैंने अच्छे से डिटेल में आप लोगों को बता दिया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ।